अभी तक हमने जो बात की वो हमने कंटेंट की तो बात की, लेकिन उसमें हम ज़्यादातर टेक्सचुअल कंटेंट की बात कर रहे थे। टेक्सचुअल कंटेंट तो अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमने जैसे देखा कि अगर लेंथी टेक्सचुअल कंटेंट है तो वो बोरिंग हो जाता है या वो लोगों को डाइजेस्ट इजीली नहीं होता। सो इमेजेस बेसिकली इसी चीज़ के लिए हेल्प करते हैं और इमेजेस से स्टोरी बड़ी आसान हो जाती है। आपने कहावत तो सुनी होगी, a picture is worth a thousand words. So ये कोई आ, बिला वजह ऐसे ही कहावत ही बन जाती, असल में ये बिल्कुल फैक्ट है। सो मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको ये कहूँ कि एक सैमसंग का एक नया मोबाइल आया है जिसका नाम गैलेक्सी नोट 9 है और उसके ये फीचर्स हैं, उसका कैमरा बहुत अच्छा है और उसका डिज़ाइन बहुत अच्छा है, उसके साथ स्टाइलिश भी है, ये सब चीज़ें अगर मैं आपको बोल के बताऊं या लिख के बताऊं, क्या आप उसको अंडरस्टैंड कर लेंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं? और अगर इसी तरह से मैं आपको ये बताते बताते साथ में आपको ये फोटो भी दिखा दूं तो आपको कैसा लगेगा? अब आपको ज़्यादा समझ आएगी या पहले आपको ज़्यादा समझ आ रही थी? सो इमेजेस बेसिकली एग्जैक्टली यही हमें हेल्प करते हैं कि अगर आपने किसी कंटेंट को बेहतर करना है तो आप उसके लिए साथ विजुअल कंटेंट भी देते हैं। सो इमेजेस की अल्टीमेट इंपॉर्टेंस तो यही है, लेकिन इमेजेस की इसके अलावा क्या इंपॉर्टेंस हो सकती है? SEO में हम इमेजेस को एज अ ट्रैफिक सोर्स भी लेते हैं। सो for एग्जांपल, अगर मुझे नया मोबाइल चूंकि आया है, मुझे उसकी फोटोज देखनी है कि लगता कैसा है, मैंने सुना तो बहुत है, दोस्त कहते हैं कि जी बहुत अच्छा फ़ोन है और सबको लेना चाहिए या वो इसकी तारीफ़ कर रहे थे, तो मुझे भी इश्तियाक होगा कि मैं भी देखूं कि कौन सा वो मोबाइल फ़ोन है जो बेसिकली इस कदर पॉपुलर है। तो मैं क्या करूंगा, मैं google पे जाऊंगा और मैं जाके वहां पर लिखूंगा कि सैमसंग गैलेक्सी नोट 9 के फोटोज दिखा दूं। सो google जैसे मैं ये टाइप करूंगा तो आप देखेंगे कि कुछ इस तरह से आपको इमेजेस नजर आ जाएंगे। ये इमेजेस आ कहां से रहे हैं? सो बेसिकली ये इमेजेस आप ही की वेबसाइट से आ रहे हैं, google सिर्फ इनको इंडेक्स करता है आपके लिए। और अगर मैं इसको देखना चाह रहा हूं तो पॉसिबिलिटी है कल मैं इसको खरीदना भी चाहूंगा। सो, अगर आप इमेजेस की SEO अच्छी करेंगे तो आप भी यहां पर रैंक कर सकते हैं, और जब आप रैंक करेंगे तो पॉसिबिलिटी है कि आप ट्रैफिक गेन कर लेंगे। सो, बात वहीं पर वापस आती है कि हम जब कीवर्ड रिसर्च करते हैं तो हमें उसमें यह भी अंदाजा हो जाएगा कि कितने लोग सैमसंग गैलेक्सी नोट 9 ढूंढ रहे हैं और कितने लोग उसकी सिर्फ फोटोज ढूंढ रहे हैं, और फोटोज के बाद वो अपना डिसीजन शायद ले लें। सो, हमें ये देखना है कि अगर हम वेबसाइट अपनी इस तरह की है कोई कि जिसमें हमारे इमेजेस का कंटेंट है तो इमेजेस हमें डालने हैं और उसको प्रॉपरली ऑप्टिमाइज भी करना है। जब बात होती है optimisation की तो उसमें हम ये ज़रूर देखेंगे कि अगर हमने इमेजेस यूज़ करने हैं पर उसको इस तरह से हमने नहीं यूज़ करना कि हम किसी के इमेजेस उठाएं और वापस उन्हीं को अप, अपने कंटेंट बनाकर हम उसमें लगा दें। सो, होता क्या है कि डिजिटल में कॉपीराइट्स भी आपको देखने पड़ेंगे। आप सिर्फ अपने इमेजेस लगा सकते हैं, आप किसी का इमेज नहीं लगा सकते क्योंकि वो कॉपी कॉपीराइट की वायलेशन होती है और कॉपीराइट की वायलेशन आपने नहीं करनी। आपको अगर आप अपनी वेबसाइट पे काम कर रहे हैं तो आप खुद इमेजेस क्रिएट करें, अपने ग्राफिक डिज़ाइनर से करवाएं, या आप कोई फ्री टूल्स भी यूज़ कर सकते हैं जिनसे आप इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप थोड़े प्रोफेशनल हैं, अगर आपको डिज़ाइन आता है या आपको टूल्स यूज़ करना आते हैं तो आप एडोबी फोटोशॉप या इस तरह के दूसरे टूल्स यूज़ करके इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फोटो इमेजेस हैं, मतलब कि आपने तस्वीर उतारी है किसी सीनरी की या किसी पर्सन की, तो आप अपने कैमरा से उतार सकते हैं ताकि आप किसी और की तस्वीरें लें। आप इंटरनेट से तस्वीरें ले सकते हैं अगर वो कॉपीराइटेड नहीं है। सो, आपको जब google में आप सर्च करते हैं तो आप इस तरह के इमेजेस ढूंढ लेंगे जहां पर वो आप लिखा होता है कि ये कॉपीराइट वायलेशन नहीं करते हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स भी हैं जो आपको images free to use images आपको अलाउ करती हैं। आप नेट पे जाएंगे तो आप इमेजेस सर्च करेंगे और उसमें देख लेंगे कि वो आपको किस तरह के कॉपीराइट अलाउ कर रहे हैं। सो मेक श्योर ये कर लें कि इमेजेस यूज़ करें, बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी ना सिर्फ विजुअल अपील के लिए, आपकी वेबसाइट के कंटेंट के लिए, बल्कि google से ट्रैफिक के लिए भी। लेकिन सिर्फ आपको ये देखना है कि वो कॉपीराइटेड नहीं होने चाहिए।